चर्चा प्रारंब होत है सुनो साथ चीत दे भजो राजश्यामा स्री प्राणनात सक्खी जीवन हमाराए सक्खी जीवन हमाराए महामाती कहे ए मौमीनों बया चर्चा का बखा अब तुम सुनियों चीत दे लाल आगे आए बैठे इन तकत बुलेशी प्राणनात प्राणधार आतम सबंदी धामधनी के प्यारे एवं लाडलेश्युदर्शाजी जिनके दिव्यतन परात्मतन मुलमिलावा में बिराजमान है ये परातम के प्रत्विम श्वरूप शर्वात्माओं के चर्णों में मेरा कोटी-कोटी प्रणाम दामधनी की विशेश कृपा और सत्गुरु के आसिरवात से उत्तर प्रदेश प्राणनात ज्यानपीड सर्शावा की पवित्र बावन भुमी पर शिलाल्दा सिकृत बित्तक शाहेव चर्चाना आज तेरमा दिन श्री महामती आशबाई जिनके सब्दों के द्वारा दो सब्द कहने का जो अउशर प्राप्त हुआ इस बात को मैं अपने को धन्य धन्य मानती हूँ अपने को कुतार्थ मानती हूँ शुन्दर साथ जी धामधनी अक्षरातीत हम पर पल पल महर बरसा रहे है कभी भी उसने अपनी महर की तले अपने छाओ तले एक पल भी दूर नहीं किया मामती कहे मौमिनों ये जो दमदम बरतत ये सब इसको हक का पलपल महर करत नजर से न काड़ी मुझे अबल से आज दिन क्योकर कहू महर महबुब की जो करत उपर मौमिन इस सुख सबदा तीत के क्योकर आवे जुबान बाले से उड़ा पे लग मेरे सीर पर खड़े सुभान ऐसे हमारे सर्व सक्तिमान सकल गुन्नी धान सर्व समर्थ धाम के धनी प्रियतम प्राण वलव आज के दिन ये पल में भी हमको उसकी कबाई तले उसकी महर तले रखा है तो धाम धनी की इस महर का अनुभाव करते हुए आज हम बितक के तेर में दिन में दिव बंदर में प्रवेश करेंगे फिर कहो स्री जेकी जो बितक बिच इसलाम लड़ाई करी दज्जाल शो शो कहो मुकाम और ठाम शो कहो मुकाम और ठाम जब जाम वजिर विदा दै प्राणाधार आतम शबंदी सुन्दशाजी दाम धनी अक्षराती प्राणवल्ल प्राणप्रियतम आसबाई के दाम दिल में बैटकर जो हमको यह उलोकी कखंड सुख की जो सुद्धी दे रहे पैचान करा रहे हैं पांच में दिन की लिला जब चल रही थी उस ताइम पे जागनी यात्रा हमारी जो दिव बंदर से अभी सुरू होने वाली है बिक्रम सवन सत्र सो बाईस का समय है उससे पहले दामदनी ने बताया के जब जाम बजीर बिदा दई देख कसाला दुख तो इंद्रावति की आतम को मिराज ठाकुर को जिस तन्य में इंद्रावति की आतम बैठी है तो दुख तो जीव को पड़ता है शरीर को दुख का अनुभव होता है यहां बताया के कितने दुख देखे धाम धनी अपनी अम्रूत में वच्छनों की रस्तरा प्रवाहीत करते करते शुंदर साथ जी आगे बताया के जब कल हमने प्रशंग में भी सुना के 774-75 के जो एक साल जो कसाला पड़ा दुख देखा अब सामे प्रबोधपुरी में जहमनगर में तो धाम धनी ने सोचा अपने दिल में लिया क्या दुख देखा के जो वानी और ये धाम धनी अक्षरा तीत के मुखार में से अवत्रीत वानी और ये धाम धनी को आने से भी इस संसार को अखंड सुख प्राप्त हुआ और इतना ही नई ये धाम धनी की वानी जो तारतम वानी का अवत्रण का प्रशंग भी हमने कल सुना इस वानी से अस्राफिल ने पहला सुर्ट फुक दिया के संसार के सवी जीवों को अखंड सुख प्राप्त होगा और दूसरे सुर्ण से फुकेगे तब संसार के संपुर्ण जीवों को अखंड मुक्ति प्राप्त होगी ऐ सिवानी का अवत्रण अवत्रण के बाद जाम वधीर ने जो पस्चया ताब किया क्योंकि उसने जो जाँच की थी वो पुरी तरह नहीं की थी क्या सत्य है और बीना देखे उसने जो अपने घर में ही केद कर लिया राजदरवार में केद कर लिया और बिदा करके राणियों ने जो वहाँ अपने घर में जो प्रकास को देखा कि योगमाया ब्रह्मान में जो नित्य रास खेली गई जो अखंड योगमाया केवल ब्रह्म में जो अने को रामतों खेली गई वो रामतों का जो प्रकास अपने घर में अपनी विंडो से जो अपनी खिड़की से बहार आ रहा था यह प्रकास देखकर जब वजीर जब वजीर जब वहां आए तो उसको राणियों ने बोला के वही जल्दी से उसको बहार निकलो यह तो कोई अवलोकिक महापुरू से आप उसकी दुख का पस्चया आपने जो उसको दुख दिया उसका पस्चयाता भी आप कर लो और विदा करते शमय शिरो पाउं भी पहनाया और एक गाँ वसाने के लिए जुनागड नामक ये भी लिखके दिया तो शुन्दर साजियां बताया के इंद्रावती की आतम जिस तन में बेठी है कितने कितने कसाले देखे ये धामधनियां बता रहे कि इतना ही नहीं और आगे सुन्दर साजियां जुनागड गए वहां हर जी व्यास की आतमा को जागरत किया और उसके अहेंकार को नश्ट किया और उसके बाद जब वहां दो साल रहे दो साल के बाद मूल स्वरूप मूल स्वरूप बीच धाम के खेल में जामें दोई तो मुल स्वरुप ने महमति के धाम दिल में एक बातुनी शंकेत कर दिया कि जाओ मिहराज जामनगर पर सुन्दर साथ पर संकट आने वाला है कुतुम खान हमला भी करेंगे क्योंकि अभी तक हमने कर चुकते नहीं किया है तिन साल होने वाला है तो जब संकेत हुआ तो हो 18 में 1718 में जामनगर वापस गए वहाँ बिहारी जी को मिले और उसके बाद उससे थोड़ी डिसकस आपले भी बातचित भी हुई और वहाँ वजीर की कामगिरी का काम भी संभाला और उनिश में उसके बाद सुन्द साजी जब अमदाबाद गए वहाँ कांजी भाई को अमदाबाद की जेल में केद में उसको जब भेजा गया और वह बाहर निकले यहां बता रहे कितने कितने कसाले पड़े क्योंकि जिस तन्य में स्वय मक्षरातीत धामदनी भी राज माने उसको क्या कांजी भाई को बाहर निकाले और वह अंदर केद हो जाए ऐसा करने की थोड़ी जरुरत थी यहां शुन्द साजी धामदनी बता रहे कि खेल की अंदर के जो भी खेल और जिस तन्य में अक्षराती थे उसने भी प्रकृती की मर्यादा का उलंगन नहीं किया जो लिला पहले से मुल स्वरूप ने दिल में ले ले थी वोई आज तीसरा कसाला सुन्द साजी देखा यहां बताया रासगरंथ में के तिन बाहें ग्रईलई नीशरी में तिन जुद किया फरी फरी पछे गत मत मारी हरी लई वस पोताने करी तिन तिन युद किया क्या क्या पहला युद अरब की धर्ती पर जाना और आने के बाद सत्गुरू ने प्रनाम श्विकार नहीं किया दूसरा युद फुलबाई का त्याग और तिशरा युद जामनगर में प्रबोध पूरी में केद में जाना और तिन युद के बाद आज अंदर से सुन्द साजी final कर लिया कि नई निस्चित कर लिया कि बस खेल को बहुत देख लिया धामधनी जो मुने खेल को माँगा था ने कि नई एक बार नई धामधनी शो बार देखो अजमाई के ऐसा साहिब कहते है जैसा साहिब कहे थे एसी कब हमसे न होई सोबेर देखो अजमाई के एसी मौमिन न करे कोई हमने बोला था ने बड़े-बड़े दावे किये थे के नहीं धामदनी हम आपको नहीं भूलेंगे घर को नहीं भूलेंगे शोयम हमारी नीज आतम को नहीं भूलेंगे एक बार नहीं सोबेर देखो अजमाई के या तिसरी बार युद में तो इंद्रावती विचार कर सोच रही के नहीं मैं तिन बार युद में जित गई तिन बार युद में हमारी हार नहीं हुई लेकिन चोथी बार मेरे ही अंगश्वरू कौन कांजी भाई को मेरे को भेजना पड़ा और मैं बाहर निकल गई तो चोथे युद्ध में मैं हार गई और कांजी भाई आपने कल सुना के कांजी भाई भी फिर वापस लोड़ते है धामदनी की कुरपा हुई उस पर भी कसाला नहीं पड़ा सुन्दसाजी और श्री जी फिर जामनगर नहीं गए और सिद्धे कां पहुँचे दीव बंदर में पहुँचे दिव बंदर में पहुँचे वहाँ जैराम भाई को मिलते है यह आपने अगली चुपाई में देखा के वहाँ जाके जैराम भाई सत्गुरू धनी देव चंदर जी चोथे दिन की लिला में उस टाइम पे उसने तार्तम ले लिया है और वहाँ जाके उसको मिलते हैं और जैराम भाई कुशल शेम पुते हैं क्या पुते के मिहराज आपको यहां क्यों आना हुआ सब कुशल तो हैने सब आनन्द मंगल तो हैने तब मिहराज क्या जवाब देते पता है सुन्दसाजी अंदर से इंद्रावती की आतम यह भी अपने सुन्दसाथ के लिए यह प्रशांग किसी का नहीं है एक एक प्रशांग एक घटना करम को एक एक टोपी को अपने पर लेना किस पर लेना है यह कोई जैराम भाई का प्रशांग नहीं है सुन्दसाजी हमारा जब तक पूरी बित तक पूरी नहीं होती तब तक ये प्रशांग हम पर लेना है कि हम ही जईरंबाई ये धामदनी हमारे घर में या हम भी कोई ग्यानपिठ हो या कोई भी मंदीर हो या आश्रम हो ये कई भी जग, कई भी स्थान पर हम भी कितने बार तारतम लेने के बाद चर्चा स्रवन किया, चर्चा सुना, वानी पड़ी, लेकिन हमारे अंदर कितना बदलावाया हमने किस तर पर पैचान की धामधनी की, तो ये प्रशंग से सुन्दसाजी इतना ही समझना है कि पूरा ही प्रशंग किस पर ले रहे हैं? अपने पर, किस पर राजीव? अपने पर यहां बच्चों अमारी और ध्यान रखो धामधनी की वानी की और, इधर उधर मत देखना तो यहां पूछा तब मिराज इन्हें क्या जवाब दिया? कि है जैराम भाई मेरा आपके लिए आना हुआ है और कोई काम नहीं है मैं इसलिए आया हूँ आपके घर में, दियुबंदर में कि मेरा आने का यही कारण है कि मेरा आने के बाद आप सत्गुरु के टाइम पे तार्तम लिया है तो आपको अपनी अभी पैचान भूल गए घर की पैचान भूल गए धाम की पैचान, धनी की पैचान तो मैं आपको सावधान कर सकूँ एलर्ट कर सकूँ कि माया में इतना डूब गई आप क्या तो क्या हमारे पर यह नहीं बित्ती है कि हम भी ये सद्गुरू से कितने साल हुए तार्तम लिये किसी ने सरकास्षी के टाइम पे तार्तम लिया होगा और आज तो कोई बड़े माराजी के टाइम पे तार्तम लेने वाले तो कोई नहीं है सुन्द साथ जी तो उस टाइम पे भी तार्तम लिया होगा तो उस टाइम से अभी तक क्या हमने हमारी पैचान की ऐसे तो कहीं सुन्दसाथ आज हमारे शाम ने आये सद्गुरु के रूप में आज पुझे स्वामी जी भी कहीं सालों से सुन्दसाथ जी बार बार कितना दर्द लेकर हम को समझा रहे के सुन्दसाथ जी तुम अपनी आत्मा को जागरत करो ये सुक लेने के लिए ये ठोर इत्ष ठोर कहा का है ये ठोर जागने का ठोर यही ये ठिकाना जागने का यहाँ है परमधाम में जाके हम बोलेंगी कि धामधनी हमारे लिए 200 बार जमिन वहां से निकाल दो और वहां बढ़िया घर बना ले और बढ़िया बिजनेस कर ले और वहां हम धामदनी का एक मंदिर बना दे यास्रम बना दे वहां चर्चा सत्संग शुरू कर दे और वहां हमारी आत्मा को जागरत कर ले क्या वहाँ यह होगा होगा यह किया नहीं होगा देखन का ठोरीत है पूरे प्रख्षा धामदनी बता रहे है कि जैराम भाई मैं आपके लिए आया हूँ इतना ही नहीं और आगे बताते है कि आपने सत्गुरु के टाइम पे तार्तम लिया उसका धाम गमन अंतर ध्यान लिला हो गई बिक्रम संसत्रसो बार में आज दस साल हो गए 22 में पहुँचे ने दस साल हो गए क्या दस साल में आप एक बार नवतनपुरी नहीं आए क्या एक पत्र भी नहीं लिखा आपने यह किसकी बात है इतने टाइम से हमने तार्तम लिया इतनी चर्चा आज तो मीडियो ठीके अजनिक आज की टेकनोलोजी देखो सुन्दोसाजी मोबाइल ओन करो सिधी चर्चा कितनी हमने चर्चा सुनी कितनी पहराइने पड़ी कितनी बार अमने पारण की समापती कर ली होगी तो आज बता रहे हैं कि तुमारे अंदर क्या बदलावाया क्या परिवर्तन आया और आगे बताते हैं कि उसके बाद बिहारी जी चाकले आये गद्धी पर उसको बेठाया ने कलम ने प्रशंग में सुना तो आपने एक पत्र भी नहीं लिखा क्या आपका इतना भी कर्तवया नहीं बनता था आपकी इतनी भी फर्ज नहीं बनती थी क्या आपने एक पत्र भी नहीं लिखा जैराम भाई आप इतना अंधेर करके बैठ गए हो ये माया अभी तक किसी की नहीं हुई है और किसी की होने वाली भी नहीं है कहां तक बोल दिया कि जैराम भाई माया के जीव जो इतना अंधेर करके बैठ जाए तो कोई बात नहीं ठीक है कि माया के जीवे बिचारे की पहुँच भी निरातकार तक की है उसको पता ही नहीं कि हमारे आत्मा के माली कौन है, हमारा घर कौन सा है, और हमारे प्रियतम कौन है, हम कौन है, आये कहां से, वो जीव को नहीं पता है, अपना ठीकाना कहा है, ये सरीर और संसार को छोड़ने के बाद जाना कहा है, ये उसको नहीं पता है तुमने तो सत्गुरु के टाइम पे ब्रज की बाते सुनी, रास की बाते सुनी, धाम की बाते सुनी तो क्या अभी तक आपने सत्गुरु माराज को दिल में क्यों नहीं बसाया समझ में आया मैं क्या कहना चाहती हूँ सत्गुरु माराज मतलब कोई देवचंद जी नाम का तन नहीं सत्गुरु मेरा श्याम जी में एहनिस चरणे रहू सत्गुरु के अंदर कौन बैठे थे सत्गुरु जिसको कहा जाता है जिसके अंदर परमधाम का आवेस बैठा है समझ में आया तो क्या कहना चाते कि जिसके अंदर सुन्दरबाई श्यामाजी स्वरुप सुन्दरबाई बैठी थी जो आपके अंदर वो स्वरुप बैठा होता तो तो आप इतने अंधेर करके इतनी गलती भूल करके आप यह नहीं बैठ दे हे जैराम भाई और आगे बताया क्या बताया कोई न अगाया इन में चचोडट ठोर मुर्दार इन माया से अभी तक कोई तुरुपत नहीं हुआ है क्या आप मानते हो कि मैं इसमें से तुरुपती ले लूँगा नहीं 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 यह माया कभी भी किसी की नहीं हुई है और किसी की ओने वाली भी नहीं है आप अब तक ये जुठे मोह और बंधन में जो रिष्टेदारों के जुठे बंधन में आप फसकर कैसे चचोडट ठोर मुर्दार कहां तक बोल दिया सुन्दसाज ये किसकी बात है ये हमारी बात है एक एक सब्द पर एक एक चरण पर एक एक घटना करम पर आपका ध्यान होना चाहिए बस हमारी आतम को धाम दनी अब भी इस हाल में इस समय इस घड़ी में हमको बता रहे हैं क्या बता रहे हैं के चचोडट ठोर मुर्दार मतलब एक जो मरे हुए कोई प्राणी के हड़ी जो होती है एक कुट्टे जब लेकर आता है हड़ी को अपने मुँ में रखकर चुसता है चुसने से हड़ी अपने जो मसूडों में पेड़ा में अंदर खुचती है तो अंदर मसूडे से क्या निकलता है? खुन, रख्त और कुट्टा क्या करता है? ये रख्त को अपने ही रख्त को पीता है और मानता क्या है? ये रख्त तो हड़ी से आ रहा है मानता है ने? और हम भी इस अंसार के जो मोह बंधन के जुठे रिष्टों में इसमें ही हमने सुख मान लिया ने? कि परिवार में यह हमारा सुक सर्वस्व ठीक है मान लो तब तक तो ठीक है लेकिन सर्वस्व यही हमारा है यह मानना बहुत बड़ी भूले और यह माया में आज जुठे बंधन में यह मोह में यह तुशना में यह इशा की अगनी में फशना यह हमारे लिए बहुत दुखदायक है क्या समझा रहे धामदनी यह जो हमारी इंद्रिया है यह जैराम भाई को बतड़ है क्या कि भाई रूप, रश, पर्स, गंद और सब्द जो पाँच हमारी तन्मात्रा है जो इंद्रियों से हम यह संसार की विश्टववासनाओं का जो हम भोग करते है यह भोग से क्या अभी तक अमारी जिहिया तुपता हुई क्या अमारा स्रवन तुपता हुआ क्या अमारी नासिका तुपता हुई क्या अमारी सपर्स से अमारे कोई इंद्रियों का सुख लिया स्वेंदन शिल्ता का क्या इस से अमारे कोई विकार वासनाओ भोगने से सुख मिला नहीं या नेत्र इंद्रियाभी पल पल एक शण में कितने विकार पैदा करते देती है यह भौतिक नेत्र जहां जहां नजर करता है नहीं वहां बस विकारी विकार पैदा होता है तो यहां बता रहे हैं कि यह जुठे सुख यह जुठे विशाइवासनाओं के भोग में तुम भसे हो यहां भर्तु solarी भी अपने विराग्य सतक में बताते हैं के वयमेव जिर्ना वयमेव तुष्णा आपकी जो तुरुषणा है आप एक दिन बुढ़े हो जाएगे लेकिन आपकी तुरुषणा बुढ़ी नहीं होगी आप एक दिन मर जाओगे आपका सरीर मर जाओगा आपका जीवनी मरेगे लेकिन सरीर के साथ जो तुष्णा इच्छा जो चित में संस्कार बने है बार-बार आपको पुनरजन्म कराएंगे बार-बार अनेक योनियों के कष्ट आपको भुगतने पड़ेगे हे जे राम भाई यह आप इतना अंधेर करके बेठे हो तो आज हम भी सुन्दसाज जी यह विश्वासनाओं के भोग में कितने डुबे पड़े आज हमको क्या मिला है मैंने अभी बताया कि यह चौद लोग पुरे संसार को खंड कर सुक्सितल करू संसार चोर टाड़ी करू हो लाओ सुक्सितल करू संसार अनेक विदे सुक्दव मारा साथने रास्तना आवार पियाए जगाए मोहे एकली में जगाओ बांदे जुथ तो यह इंद्रावती आच्छेठे दिन में आसबाई के धाम दिल में बैठ कर हम सर्व सुंद्र साथ को प्रबोदित कर रहे हैं शिखापन दे रहे हैं या समझा रहे हैं या जो भी मानो सुंद्र साजी आज बोद देकर क्या के रहे के सुन्दसाजी बस इस माया से सावधान हो जाओ जो जहिराम भाई की स्थिती बनी वो स्थिती आप बर भी घटित ना हो और आगे बताया के जहिराम भाई इतना भी नहीं देखो कबलो कांसा कुटेगा कबलो अथोड़ा एहरन कबलो घर में बैठेगा सीर पर आई क्यामत रोशन आप आपकी उम्र तो देखिए कितनी बड़ी हो गई है साट सत्र साल की उम्र का उम्र जितना ओने वाला है आपकी उम्र और आप अपनी और देखते ही नहीं और आख पर चस्में भी आ गए आपकी कमर भी लच्की हुई है और आप अपनी और नहीं देखते हैं और पूरे बरतन कहां बनाते किसके कासा के बरतन बनाते बनाते किस से बताया ने कबलो कासा कुटेगा कबलो ठोड़ा एरन ठोड़े से एरन से मार मार कर कहां तक ये कासा कुड़ते रहेगे तो सुन्दर साजी हम भी आज ठीक हम बरतन कासे के नहीं बनाते हैं आज और करते हैं हम काम करते हैं ने गर में सुबस उठकर रात तक कासा ही कुड़तो कुड़ते हैं हमारा हमारे पास कितने घंटे होते सुन्द साजी 24 गंटे ठीक है 12 गंटे ठीक हम निंद में भी था देते एतना बोलते 12 गंटे सोते तो नहीं और 12 गंटे तो दिन के मिलते ने 12 कितना धनी को देते हैं और कितना हम परिवार, रिस्तेदार और हमारे सरीर के लिए हम पसार करते हैं पास कर देते पूरे दिन को आप अपने आप सोच ये न अपने रदई पर हाथ रख कर कि कितने टाइम हम हमारे धनी के चलणों में सुन्द साजी रहते हैं और कितने टाइम हम माया की ओर पुराई पसार कर देते हैं तो अपने आप सोच ये या बताया कि आप जो कांसे के बरतन बनाते बनाते आपने इतना बड़ा बिजनेस मतलब जो भी आप बिजनेस कर रहे हो उसमें आपने क्या सुख पाया आपने कोई लोकिक शुख भी नहीं पाया है बस बरतन बनाते रहे हो क्योंकि इतनी तो धन संपती है कत्रित भी नहीं की है तो यहां के कोई संसार के लोकिक शुख आप भी प्राप्त कर लो तो कहां तक आप बनाते रहोगे और यह व्यवारी कामों में या यह लोकिक शुखों में आप कहां तक डूबते रहोगे हे जैराम भाई इतना ही नहीं क्यामत मतलब आखिर की घड़ी आखिर का समया गया आप अपने मूल घर को याद करो आपको पता है आप कितने समया रहोगे क्या पता है हमको ये कभी ये सरीर दगह हमको दे देंगे पता है क्या ये सरीर की उम्र कितने साल की है ये स्वास आया और नहीं आएगा ये क्या हमको पता है जो पहले पता होता तो हम हमारी क्या कर लेते हैं जिवन को धन्य बना लेते हैं सुन्दसाजी हमारी आतम का कल्यान कर लेते हैं इसलिए तो धाम धनी ने वानी में बताया के तेरी गिंती बांदी एक सास की भी नहीं आस क्या बताया कि तेरी गिंती बांदी स्वासो स्वास हमारी गिंती स्वासो के स्वास स्वासो के साथ बंदी हुई है सुन्द साजी मालो हम जनम दिन मनाते ने एक साल के बाद भले हम नहीं मनाते संसार की पूरी में धीत्रिवाज रस्मों की बात बता रही हूँ कि एक साल के बाद कोई जनम दिन मनाते ने वर्सगाठ मनाते कोई मेरेजन नहीं वर्शरी पता है हमारे जीवन का एक शाल चला गया बड़े मनाते हैं ने बच्चों का पता ही नहीं क्योंकि हमने भी संसकार नहीं लिये तो हम वेस्टन कल्चर तो अपनाएगे यही तो करेंगे कि एक साल में हमने बच्चों को कितना संसकार दिया और हमने हमारे जीवन में वानी से कितना सुख लिया कितना प्रेम का आनंद प्राप्त किया तो हम क्या करेंगे यही तो करेंगे ऐसे हमारी 40, 50, 60 17 कितने साल बित गए, लंबी उम्र बित गई, यह बता रहे कि जेराम भाई अपने घर को याद करो अपने प्रियतम को याद करो किसको बता रहे सुन्द साजी, दारतम किसको बता रहे धामदनी, हमको बता रहे बता, समझ में आया सुन्द साजी यह किसी का प्रशंग नहीं है यह सब टोपीक सब प्रशंग, सब घटना करम हमारा है और आगे क्या बताया अरे जेराम भाई कितने साल से तारतम लेके आप दिव बंदर में रह रहे हो क्या आपने आपनी आत्मा को जागरत किया और आपने चर्चा, चित्वनी सद्गुरु इस टाइम पे गांग जी भाई के घर पे चाकला मंदीर में या गांग जी भाई के बगिछे में जो नौतनपूरी अभिहाल का है वहाँ भी चर्चा सत्वंग होती थी यह वानी में भी बताया के वनराई वलव की वारी जाओ वनराई वलव की जिसको दिशले दूर जाई माया तो वहाँ बैठ कर सद्गुरु व्रज की लिला का उवरणन करते थे हम स्वायम व्रज में पहुँच जाते थे तो है जैराम भाई क्या अपनी आत्मा की जागरती की तो अपनी आत्मा को जागरत नहीं किया तो क्या सोय हुई आदमी दुसरे को जगा सकता है क्या सोया हुआ आदमी कोई व्यक्ती दुसरे को जगा सकता है क्या अंदर में रह रहे हो, कितनी आत्मा को जागरत किया, किसको बता रहे दिदी, हमको, किसको बता रहे सुन्दर साथ जी, और इतना भी नहीं, किसको ये परमधाम की राह पर चलाया, क्या पड़ोसी को भी हमने बताया कभी भी, कि हमारा घर सब का एकी आत्म, मतलब आत्म तो सवकी, सवकी, एकी दी से, जुजवाते दी से, देह, हम सब परमधाम की आत्मा है, परमधाम से आये, ये खेल, जब खतम होगा, तो सब वापस कहां जाएगे, परमधाम जाएगे, तो जैराम भाई, इतना अंधेर करना, आपके लिए ठीक नहीं है, तो इतना खंडनी का व और आगे पढ़ेंगे, तो बहुत खंडनी के वचन किये, और आगे धाम धनी बता रहे है, कि दो पहर को, जब भोजन का टाइम हुआ, स्नान अधी का टाइम हुआ, तभी बताया, कि मिहराज जी को पुछा, स्री जी को पुछा, कि आप स्नान अधी कर लो, और भोजन भी आरोग लो, यहां चोपाई भी बताती है, कि आरसोई का आदर किया, नहलाय स्री मिहराज, बैठाये भोजन में, और अरोगाये स्री राज, वह मिहराज बोला, और अरोगावने, स्री राज बोला, क्यों? धाम धनी की, कोन बेठे? महराज ठाकुर के दिल में कोन बेठे? श्वयम धाम के, धनी, प्राण नात, श्री जी, अक्षरा, तीत, प्राण वल्लब, तो यहां बताया, लालदासी, आसबाई, अपने भावपुर्ण सब्दों में के रही, कि स्री राज को भोग आरोगाया, भोगशी राज को आरोगाया, और बेले नहलाया, फिर भोग आरोगाया, और फिर बोले के, चलो, हम थोड़ी देर पोढ़े, तो यहां, जहरम भाई, ने जब यह पूछा ने, के चलो, हम थोड़ी देर आराम कर ले, पोढ़ ले, तब स्री जी ने क्या बोला? कि भाई स्री जी बोले कि हमारी तो और ए गरज मतलब हमारा और कोई कारण है हम और उदेशिय के लिए आए है हमारे हम सोने के लिए नहीं आए जो सोय हुए हैं उसको जगाने के लिए हम आए तो सुन्दस साथ जी धामधनी हमको भी बता रहे बार बार ये चर्चा बार बार ये भंडारा बार बार ये कार्यक्रम दामधनी बार बार ये कार्यक्रम के माधिय हम शे क्या समझा रहे जो आप आने के बाद सो गए हो ने जगाने के लिए हम ये प्रयास कर रहे है हमारा एक ही उदेशिय है कि आज 12-13 साल से तो ये बंडारा हो रहा है और आगे बहुत कार्यक्रम होगे लेकिन अब अपनी आत्मा को जागरत कर लो बस हमारे पास समय नहीं है तो फिर स्री जी ने सुन्दत साजी फिर वच्चन सुरू किये फिर चर्चा सुरू की कहां से सुरू की है जैराम भाई व्रज में हम कैसे लीला करते थे कहां से सुरू किया खड़नी के वच्चन के बाद व्रज से सुरू किया कि व्रज में हम कैसे लीला करते थे और वहां भी काम भी कितने थे बहुत से काम थे तो भी एक पल दनी से अमारी जुदागी भी नहीं थी आज तो काम भी क्या है इतनी मतलब आज टेकनोलोजी आ गई सुन्दसाजी उस टाइम पे कच्छा घर था मिट्टी का जो नीचे लिपन करते हैं ने सुन्दसाजी और पानी भी कहां से जल भी कहां से भरने के लिए जाना पता था बाहर से यहां आज पूरी टेकनोलोजी यह इलक्ट्रोनिक सब टेकनोलोजी के साथ सुन्दसाजी कुछ काम नहीं है हम बाहना बनाएंगे तो आज दोसी कौन है आज दोसी कौन है आज हम है ठीके आधे गंडे भी टाइम मिले घर में तो हमारे पास आज सब कुछ सुविदाये उपलब्द है लेकिन हम करे तो नहीं यहां बताया के हे जैराम भाई ब्रज में कितने काम थे आज तो दियू बंदर में इतने काम भी नहीं है यह रास ग्रंथ के सुन्द साजी जो अगले पाँच प्रक्रण है हवे पहला मोजलनी कहू बात माया गई पोताने घेर बुंडा जीव जाग जेरे प्रेम सेवा वाले प्रगट की दी और एने पगले आपन चालिये पगला एरे प्रमान सुन्दर साथ जी यह पाँच प्रक्रण कहां उत्रे दीव बंदर में उत्रे यह पाँच प्रक्रण से द्रश्टांत ले लेकर धामदनी ने बताया क्या बताया कि भाई माया के जीव भी इतने अंधेर में बताया कि जुव जीव तर्णि ये रीत नव मुके अंधेर नी पीत धनी अमारो अक्षरा तीत तो ये अमेन समझ या प्रतीत दिवे ताडियो ज्यारे सुन सुहाग त्यारे पतंग पामियों वेराग का जम्पावी ओलवे आग अने का काया नो करे त्याग क्या बताया यहां जीव के बात को लेकर जीव का द्रश्टान्त देकर जूँ जीव तनी ये रीत एक पतंगा एक छोटा सा पतंगा जब दिपक के इर्थ गुमता रेता है का तो वो दिपक को बुजा देता है का अपने काया को अपने देह को त्याग कर देता क्यूँ ये जीव जो पतंगा का जीव है उसका सुहाग क्या है जुन्दसाजी क्या है उसका सुहाग अंधेरा है ये अपने सुहाग के बीना नहीं रे पाता तो यहां क्या बता रहे धाम तुम ब्रज में आए, रास में आए, आज जागनी ब्रह्मान में चोथे दिन की लिला भी पुर्णा हो गई, आज पांच में दिन में हम यहां पहुँचे, तो अभी तक आप नहीं जागरत हो रहे हो, कितनी माया ने आपको, माया ने आपको घेर के रखा है, कितनी प्रबल अपने माया, यह माया, हमने पहले प्रकरण जो देखा ने माया, महजलनु प्रकरण, उसमें बताया कि अहवे पहला, महजलनी कहुआत, देता दुख रूपी दिन रात, दावा नल बले कही भात, तेनी कितनी कहुँआत, यह माया कैसी है सुन्दत साची, तिन प्रकार की अ बढ़वा अगनी तीसरी जठरा अगनी ठीक है तीन प्रकार की अगनी पहली दावा अगनी जो जंगल में लगती है एक लकड़ी से दूसरी लकड़ी का जो रगड़ ना घरसन होता है तब अगरी प्रगट होती है दूसरी बढ़वा अगनी जो जल में पेदा होती है तीसरी जट्रा अगनी जो हमारा खादिय पदार्थों को जो हमने खाए हुए भोजन को पचाती है यह तिन अगनी लेकिन यह बताया कि जैराम भाई हमारे अंदर जो कामा अगनी इश्शा अगनी मोहा अगनी द्रेशा अगनी ऐसे कई प्रकार की जो अगनी अमारे अंदर जल रही है यह अगनी तो दिन और रात एहनी इस कष्ट दे रही है कभी भी वो सांत वोले वाली नहीं है इसलिए तो कपिल मुनी ने शांखिय सास्तर में बताया ने, कुत्र अपी को नपी मतलब कोई कोई भी कहीं भी सुखी नहीं है और कहीं सुख नहीं है और कहीं कोई सुखी भी नहीं है तो सुन्द साजी आज हम कोई यहां की धनमिलकत में सुख लेना चाहते है कोई बच्चे परिवार में सुख लेना चाहते है कोई पती मेर सुख लेना चाहते है या कोई संसार के कोई भी खारण लेलो लेकिन किसी में भी सुख नहीं है धामदनी ने बताया कि एक सुख काँ है तो बताया कि मेरे चरणों में बोलिये सी प्राणनाथ कठो उपनी सद का एक कठन है तम आत्पस्तम अनुपश्यंती धीरा तेशाम सुख शास्वतम एत्रेशाम बताया ने कि अंदर जाके आप जब देखोगे जाक के तो सुख काँ है अपने रदई धाम में अपने दिल में अपने आत्मा के धाम दिल में तुम बोलते हो ने ये अरस तुमारा मेरा दिल है तुमा एक रो आराम और बताया कि हक लजज़त आई मौमिनों सब दुनी करी मुर्दार मतलब जिसको ये लजज़त हक मौमिनों मौमिनों को जो हक की लज़त आई ताम दनी का सुख आया श्वाद आया उसको पता लगेगा वही दुनिया को मुर्दार करेगी वही चवदे तबक को एक जुठ समझेगी एक मुर्दे की थरह समझेगी उसकी वरो देखेगी भी नहीं यहां बता रहे है जैराम भाई को कौन? स्री जी और रास के चोथे नमबर के प्रकरण में भी बताया प्रेमा शेवा वाले प्रागट की दी व्राज़त आणिया वाररे उस प्रकरण में आगे बताया दुसरी नमबर की चुपाई में दामा तना साथा सांब लोरे कउचो लागीने पाया रे जेरे मनोरत की धा आपने पुराण येणी पेरे थाया रे व्राज़मा की दी आपन वातनी रे समझा रहत द्यू बंदर में सत्रसो बाइस में जेरामभाई को के जेरामभाई ब्राज में दाम तना साथ सांब लो कउचो लागीने पाय अरे इंद्रावतिजी एक जह बोला ने नमी नमी लागू पाय इंद्रावतिजी स्थन में श्वयम अक्सरातीत, धाम के दुला, धाम के दनी बेठे, वो भी अमको चरणों में प्रनाम, लेकिन वो अपनी आत्मा को बोल रही है, कि है आत्म, क्या बोल रही है, कि मेरी इंद्रावती की आत्म, तू भी अपने धाम दिल में बेठे हुई अक्सरातीत को प्रनाम कर, तू के नामक तन के अंदर जो बैठे हुए प्राणनात को अक्सरातीत प्राणनात श्री जी सहे और धाम के दुल्हा मान रहे तो यहां भी बताया कि मेरे धाम तने साथ सामलो कौचु लागी ने पाई जिरे मनुरत की दापने पूरण एनी पेरे थाई हमने परमधा में क्या मनुरत किये थे क्या ये परिवार में फसने का नहीं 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 क्या मनुरत हमने किया था क्या ये रिष्टेदारों के सगे सबंदियों की सुन्द साजी व्यवारी कामों में सुन्द साजी लगे रेना पुरा दिन ये मनने मनुरत किया था क्या क्या वहां जाके हमने ये बोला था कि नहीं धाम धनी हम दो बड़े-बड़े कोठी या दो बड़े-बड़े बिजनेस करके दिखाएंगे आपको परमधाम में धाम माय धनी हम ऊचुकें जोईशू पहुंचे पवारा पर आतम मोझार को क्या वहां जाके हम यह बोलेंगे कि हम यह करके आए हैं क्या करने के लिए हम नहीं बुलेंगे आपको घर को भी नहीं बुलेंगे इतना नहीं हम इतनी थोड़ी कठोर दिल की है आपका प्रेम इतना जोड़ावर इतना बलवान है यह माय आमारी क्या बिगाड़ेगी बोला था ने क्या यह बोलने वाले और कोई थे कौन थे बोलने वाले हमी तो थे वहाँ और कोई थोड़ी थे इतना यह नहीं और भी बोला था क्या बोला था कि धामदनी देहसत तो अंदर थी बीक तो थी वहाँ से अलग होने की फिर हम गलमलिया एक के गले में बाई में बाई डाल कर हम बैठ गई धामदनी असरे मंद मंद मुस्कुरा रहने धामदनी को पता था कि यह तन्तुमा जाने वाले ही नहीं है देखो बड़े बड़े दावे कर रही है बार जार साथ में जा रही है लेकिन बार भी एक गाउं में नहीं रह पाएगी बोलिये सी प्रान नाथ बार भी एक गाउं में अज कितनी पुकार कर रहे हैं कितने टाइम से पहले मेसेज बेद दिये क्या बंदर भी सुन्द साथ है कोई यह हमारा दावा निच्छे गिर गया क्या हमारी हासी नहीं होगी इसलिए कि कहावानी में धाम दनी ने साथ जी हासी का है ठोर क्या ठोर है यह ठीका ना कहा का है किसका है हासी का सुन्द साजी वहां जैराम भाई को समझा रहे है लेकिन आज ही एक बात को हमको समझा रहे कि बहुत बातों में जो और रबद में जाऊंगी तो हमारा प्रशंग निप्रण होगा और हम आगे बढ़े और बताया कि जैराम भाई व्रज मा की दिया पन वातरी शगरी माहे सने काम करन्ता अतिगना पन खिन नव छोड़ियो नेहारे क्या बताया काम करते अतिगने एक पल की जुदागी हमारे लिए करोडो साल की करोडो युगों की समान ब्यतितोती थी बताया और आगे कि एक वाचड़ा लई वन पधारे त्यारे रोवनता दिन क्योंकि श्री कुष्ण के रूप में जो ब्रज में लिला हो रही थी ने दामदनी की आवेश की तभी एक पल की जुदागी एक पल की जुदागी हमारे लिए वर्सों के समान थी जेराम भाई आप जागरत होईए और आगे बताया कि सुबह को जब कृष्ण का मुख देखते थे तो पुरा दिन भी अंदर कौन बैठाता दामदनी का आवेश बैठाता वही अमारे प्रियतम थे तो बताया कि सुबह को कृष्ण जी का मुख देख लेते थे धामदनी का तो पुरा दिन घर में चेंड नहीं पड़ता था पुरी रशोई में घर काम में कोई जग़ चेंड नहीं पड़ता था पुरा दिन वाला जी सुबह तो एहनी स्रामत करता जाए तो ये सुख कहां गए हमारे क्या ये सुख को भूल गए ये जुठे माया के बंदन में इससे भी और अधिक सुख है क्या है बाबु जी क्या बता रहे है और अधिक सुख क्या ये माया के जुठे बंदनों में है क्या ये मकडी की जाल में है क्या उसको क्या का दाम धनीने वानी में सुन्द साजी के ससक सिंग बन जा पुत ये माया कैसी है जैसे एक ससक के उपर सिंग नहीं होते जैसे एक मान जी के पुत्र नहीं होते ये बताया कि ये बाया कभी भी किसी के ओने वाली इम्रुक तुरुशना के जल समान ये संसारे, आपको एक प्यास लगी है, आधे किलो मीटर आगे जाएगे, जब धुब बहुत होती समर के टाइम में, गर्मी की रूतु में, आपको लगेगा के रास्ते पे पानी मिल जाएगा, वहाँ जाएगे, फिर पानी नहीं है, फिर आगे लगेगा के आगे पानी है, वैसे ही तु परिवार में अपनी वंस में भी ऐसा लगता है कि नहीं, अपने पूत्र सुख देगे, पूत्र ने नहीं दिया, तो पूत्र के पौते सुख देगे, वैसे वंस में, मतलब ऐसे हमारी जिद, हमारी लाइफ है, जो जीवन है, वैसे ही व्यतीत हो जाते है, फशा इराम भाई ब्रज में हमने 11 साल लिला की उसके बाद बान्दिका हमारे और आपके पीछ में धामदनी ने बताया कि बोलना भी बंद रहा और उसके बाद जब बान्सूरी बजी योगमाया ब्रह्मान्द में एक मास की बान्सूरी बजी तब आपने घर परिवार सब कुछ छोड़ दिया नई बच्चों की ओर देखा नई पती की ओर देखा नई साससूर की ओर देखा और एक एक शन में अपने घर परिवार को छोड़ कर आपके बल ब्रह्म में योगमाया ब्रह्मान्द में अखंड ब्रह्मान्द में अखंड ब्रह्मा अपनी अखंड योगमाया के साथ जो ल जब पानी भरते है, तो पानी को पास करने में कितनी देर लगती है, इतनी देर भी तब नहीं लगी, आज हम इतनी पुकार कर रहे है, झैयराम भाई, छोथे दिन में सत्गुरु ने क्या कम पुकार की, रो, रो के वचन कहके चले गए, विलकते, विलकते वचन कहकेकर चले गए इतना नहीं खननी के भी वचन कहे इतना भी नहीं और भागवत गित्ता कई वचन कहे कबीर के जाठी के माया और ब्रह्म के वचन कहे इतना यह नहीं आप बोले día ज़ी ज़ी सता गुरुआरती आपकी फिया उसमें बोलते हैं माया ब्रह्म को लिड़ने की नो तो सत्गुरु के मुख से आपने कितने वचन सुने माया क्या है उसका स्वरूप क्या है ये ब्रह्म क्या है ब्रह्म के स्वरूप क्या है उसका धाम क्या है उसकी लिला क्या है तो आपने बहुत से वचन सुने और आप कि आत्मदर्ष्टी क्यों नहीं खुल रही है और इतना भी नहीं और आगे बताया कि रास में पहुँचने के बाद बान्सुरी तो त्री देवों ने सुनी शीवग ब्रह्मा, विश्नु, महेश गनेश कहीं ने सुनी लेकिन दोडे कौन दोने कौन, सुन्दसाजी वहाँ जो जिसकी थी ने, वो वहाँ पहुची ने सुन्दसाजी तो यहां बता रहे हैं कि तभी आप पत्ती को यह पांच में जो नंबर का प्रक्रण ने रास्क में, उसमें बताया एने पगले आपन चालिये प्रगला एरे प्रमाण, सुन्दसाजी उस प्रक्रण में बताया कि सुन्दसाजी सरदिनिशारे पुनम्तनी आवियोते आसो मास सकल कलानो चंद्रमा जेनी रजिनिये की दो रास जैसे चंद्रमा पूर्ण रुप से खिला हुआ था उसकी चांदनी की जो किरने है निच्चे जमिन्तव कालिंगन कर रही थी वैसे बहुत से फुले अनेक प्रकार के खिले हुए थे सुगंदी भी आ रही थी नई पान, पत्ते पैड, पोदे, जमुनाजी किनारा, रेत ऐसी नई नई सामगरी की जो दिवियनूरी ब्रह्मान की रचना धामधनी ने कर दी थी वहाँ पहुँच गए और पहुँचने के बाद आपका भी दिवियनूरी शिंगार सजाया गया पहले कौन दोड़ी भाग कर कौन निकली पहले तामस्या, राजस्या ने किया किया, थोड़े उल्टे-छूल्टे सिंगार करने में थोड़ी देर कर दी लेकिन पीछे भी उसने भी पीछा छोड़ा नहीं, और अंतिम कौन रही स्मातस्या उसका तन का क्या हुआ उस तन का घर में छोड़ दिया, सुन्दसाजी यहां बताया धामधनी ने दिक दिक पड़वासंसार ने कान उठे रे अगी न विर तामस वेगा थया त्यारे अंगडा थया रे पतन यहां बता रे धामधनी के तिनो प्रकार की सक्खिया भागी थी उसमें तामस यह मतलब तामस क्रोध दहेंकार वाली नहीं जो धामदनी के वीरव में एक शनकी भी देर ना करे वो जाके सिधी मिल ले तो सुन्दसाज ये तिन प्रकार के जीव के जो बेद बताए आज हमको धामदनी उस प्रसंग से समझा रहे कि आज इतने सालों के बाद पांच दिन की लिला तो आज 325 साल प पूरी हो गई और छटे दिन में आज छटे दिन किसका है हम सब सुन्दर साथ का जाहर में तो छत्रसाल जी महराजी को सोपा लेकिन बातुनी में कहां बैठ गये धामदनी शिंगार गंत के दूसरे नमबर के प्रकण में बताया अब हुकमे द्वारा खो लिया लिया अपन पूनी रूप में आंत्रिक रूप में सब ब्रमात्माओं के धाम दिल में धाम धनी बैठ गए उसकी बैठकी यही है सुन्दर साथ जी उपर तले अर्स ना कहिया अर्स कहिया मौमिन कलूब कलूब मतलब यह धाम दिल में बैठ गए तो यहां धाम धनी बता रहे के आज जो जागनी का दोर चल रहा है अब भी भी जो जितनी स्पीड से जितनी तेजी से होना चाहिए आज ये तेजी से नहीं चल रहा है तो दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि सुन्द साथ जी बस अब ये बात को अपने दिल में बेठा लो बस और कल से चित्वनी में लग जाओ, धामदनी के सुख में डूब जाओ, धामदनी के सुल्व सिंगार में डूब जाओ, और अपना तो आतमकल्यान करी लो, मतलब अपनी आत्मा की जागरूती कर लो, लेकिन हम क्या करने के लिए यहां आये थे सुन्द साजी, मैं भूलू तो, मैं भूलू तो, तू जग कहां गया, हम रोज तार्तम, कितनी बार तार्तम का मंत्र का जाब करते होगे, साइध हम कम करते होगे, कितनी बार, एक दो बार तो करते होगे, साइध, ठीके, उसमें हम बोलते है, यह सुख देव ब्रह्मा, सुष्टी को, तो में अंगन, तो, क्या बोला दामदनी ने, त नहीं तो नहीं तो नहीं तो नहीं यह सुख देवु ब्रह्मा सुष्टी को तो में अंगना नार शुन्द साजी यहां यह सुख जब में ब्रह्मा सुष्टी को दूंगी ने तो ही में अंगना नार हूं नहीं तो में मेरी ब्रह्मा सुष्टी में सामिल में नहीं होगी क्यो कि मेरा अधिकार ही नहीं है मैंने दावा तो किया, मैंने कर्तव यह पूरा नहीं किया, तो धाम दनी बार अज़ार के मेले में कैसे सामिल करेंगे, क्या दावा लेने से कोई पुरुन होगा काम मान लो कि हमारे गुजरात के CM BJ भाय रूपानी है, ठीक है पहुचो, और और वो भी बोल दे के, हाँ, जुसना बेंजी आप ऐसा करो पांच साथ दिन के लिए मेरी चेर पर बैड़ जाओ तो क्या मेरे को कोई CM बोलने लगेगे BJ भाय रूपानी बोलने लगेगे, क्या मैं पांच साथ दिन के लिए विजय भाय रूपानी की चेर पर उसकी सत्ता का पुरा में अपने हाथ पर सीर पर ले लू ठीक है पांच साथ दिन के लिए लेकिन कोई गुजरात के मुख्य मंत्री या CM मेरे को मानेंगे कोई क्या कोई है BJ भाय रूपानी है ने मतलब हमने जो दावा किया ब्रह्मात्मा का ब्रह्म सुष्टी का तो हमारी रहनी हमारा आच्राण हमारा कर्तविय हमारी अंदर के गुण स्रद्धा, समर्पान धेरिय, करुणा, संतोस प्रेम, आनंद जो हमारी चीजे एक खुबिया जो निद्या होनी चाहिए वहाइदत एक दिली ऐसे जो हमारे अंदर गून होने चाहिए सुन्दसाद जी तो यह धाम धनी बता रहे है कि तब यह बानसुरी बजी तो हम सीधे निकल गए थे आज साड़ा तीन सो साल से यह ज्यान रुपी यह तार्तम वानी रुपी बानसुरी बज रही है हमने कितनों ने घर छोड़ा दो घंटे के लिए बोली ऐसी प्राणनाद हमने कितनों ने दो घंटे के लिए भी घर छोड़ने के लिए कितना काम को सोब सोब के आये होगे कि भई मैं दो घंटे के बाद आओ जाओंगी ससावा मैं जानी हूँ मतलब ग्यान पिठ में मैं चर्चा स्रवन करने के लिए बितक की जा रही हूँ तिन चार दिन निभालू क्योंकि हमारी परमपरा है ने 400 साल से तो जाना तो पड़ेगा क्योंकि परमपरा हम नहीं आए है समझ में आया हम परमपरा में दुख की बात है मेरे संदर में क्या कर दामदनी बुला रहे हैं मैंने कोई आज सोचा नहीं है मैं वैसे ही सोई थी बस उठके सिधी यां आ गई हूँ ठीक है हम परमपरा निभाने के लिए नहीं आए है हम हमारे धाम दिल में जो पुरुणा पैचान जो हमको परमधाम में नहीं हुई थी वो पैचान देने के लिए धामदनी नहीं ब्रह्मान बनाया है हमारे लिए बनाया है किसी के लिए नहीं बनाया है तो यहां बताया के सुन्द साथ जी आज हम कितने घंटे के लिए या कितने दिनों के लिए हमारी कुर्वानी कोई भी सेवा के छेत्र में कोई भी फिल्ड में चलो हम बोलते हैं ने तुम प्रेम सेवा से पाओगे पार मुक्ति सेवा तने शुक हूँ तू अंतर आडो ठाल ठीक है चलो दूसरी सेवा तो छोड़ दो अब हमारी सेवा भी, कभी भी हमने सोचा, कि हमारी आतम की सेवा भी हम नहीं कर रहे हैं, पलब हम अपने को भी, हमारी आतमा को भी क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, दोसी बना रहे हैं, हम हमारा कलियान के लिए भी सोच नहीं रहे हैं, तो दूसरे को हम कब सुख देंगे, ये धामधनी नी इस प्रसंग से बताया, और आगे बताया, कि रास में पहुँचने के बाद, जो उलाने के वचन तुमको धामधनी ने बोले ने, अरे, रात्री के समय, ये भयंकर वन में, आपका क्यू आना हुआ, किस कारण से आना हुआ, जाओ, एसे प्राणी, पसू, उसकी आवाज भी रात को बहुत भयंकर है, और इतना ही नहीं, आपको डर लगेगा, और इतना ही नहीं, आप पती को, परिवार को, सासू, सस्रा, सास, ससूर, बच्चे सब को छोड़ कर आई हो, जाओ, आपके पती, रहा दिखते होगे, बच्चे भी आपकी रहा दिखते होगे, आपको मा की ममता, जो बात सलिय, आपको बच्चों के भी याद नहीं आई, आप सब छोड़ कर यहां चली आई, कितने वच्चन कहे थे दामदनी ने, और हमने क्या बोला था, और दामदनी ने और आगे वच्चन कहा, कि आपके पती, चाहे कोडी हो, चाहे लुले, पांगले, अंधे, सराबी, जो भी हो, तो भी अपने पती वत तास्री, अपने पती को रात को कभी भी नहीं छोड़ती, तो आप रात को क्यों आए हो, कई वच्चन बोले थे सुन्दर साथ जी, पूरी रासलीला का वरणन लेगे, तो आगे प्रशम नहीं हम पहुंच पाएंगे, तो यहां और आगे बताया, कि सुन्दर साथ जी, तब आप सबने, हमने सबने क्या बोला था धामदनी को, कि पती को तो हमने छोड़ दिया, मैंने आप, हमने आपको एक को पैचान लिया है, आपके अंदर तो कोई अवगुण नहीं है, आप तो हमारे सर्वगुण संपंधनी हो, सकल गुण निधान हो, आपके अंदर तो पूरे गुणी गुण है, तो हम आपके जो यह माया के अव गुण भरे पती नहीं छोड़ते तो हम गुण भरे निधान, धाम ननी, सुको निधान, ऐसे पती को हम कैसे छोड़े और उसके बाद जो रास की रामते खेली गई, इस रामत में कोई रामत ऐसे कोई सरीर के थन गनाट या कोई डांडिया या हाथ की एक कोई ताली बजाने की यह नहीं है क्या रास की रामते थी? आतम और धनी का एक रस ओत प्रोत आतमा का धनी के अंदर मिल जाना और धनी का आतमा के अंदर एक रस वो जाना ओत प्रोत उसका तेत्रियोपनिशद में बताया रसो वे से हरस मतलब एक रस परवरम प्रेम रस एक रस है और रुगवेद का भी कथन है कि यदगने श्यामहम त्वमवादा श्यामहम है परवरम जो तू है वो मैं हो जाओ और जो मैं हूँ वो तू हो जाओ उसको कहते हैं रास तो ये रास में चाहे सुन्दसाजी हमचड़ी की रामत हो फुदड़ी की रामत हो कौनिया की रामत हो आख मिछामनी की रामत हो करताल की हो जो भी रामत हो तो रामत में धामधनी ने क्या किया, ध्यान से सुनना, अपने दिल का जो गंजान गंजिस, गंजान गंज जो प्रेम वा प्रेम का तो रबद चल रहा था, वो प्रेम की पैचान वा पुर्ण वो नहीं पाई ने हमारी, यही प्रेम, यही रबद, यही इसक, इसका ही रबद इसलिए बतान ये एक पात्साही अरस की और वाहिदत का इसको सोदे खलावने रुहों को दिल में लिया हक जो अनन्त प्ये प्रेम से तो स्यामा जी सक्खिया जो परमधाम के एक एक करण से लेकर आठो सागर्त की जो न्यामत अनिक रुपों में बनी है वो रूप तो धामधानी के स्वरूप थे वोई रूप में धामधानी के स्वरूपी तो लिला कर रहे थे वोई तो किडा कर रहे थे वो पैचान परमधाम में हमको नहीं हुई थी ये पैचान धामधानी के दिल का गंजान गंजप्रेम इस प्रेम के विलास की लिला की रामतों के रूप में कोई भी रामत में ने जो अभी अभी कई रामतों का नाम लिया यह रामतों के रूप में प्रेम के विलास में सुन्द साजी जो सक्या ओने रामतों खेली किडाहे की कई प्रेम की सुन्द साथ जी उस रामत की धामदनी यहां जैरामभाई कंसारा को याद दिला रहे फिर याद दिलाती हूँ सत्रसो बाईस में और आज यह घड़ी में हम सब को याद दिला रहें कि हो प्रेम बड़ा बड़ा दावा आपका कहां गया वहाँ एक पल भी आप जुदे नहीं रे पाये थे बाद में धनी की अंतर ध्यान लिला हुई क्योंकि श्यामाजी और हम सक्ष्यों के अंदर थोड़ा कुछ भी इतना भी सुक्ष मेहिंकार भी आ जाता ने वहाँ धामधनी हमारे सेट जाते इसलिए तो धामधनी ने बताया के मारिया कहिया काडिया कहिया कहिया हो जुदा यही में खुदी टले तो बाकी रहिया खु अधि दिए, समझ में ये रास उपर की बात नहीं है, यहां की है, यह जागनी रास खिला जा रहा है, यह रास तो दूसरे दिन में खेल लिया, तीसरा जागनी रास खेला जा रहा है, क्या? ये जागनी राह से आज ज्यादा लज्जित होना है तभी तो ठीक है वानी बबुजी वानी तभी नहीं उत्री थी भाईया तो तभी इतना सर्मिंदा ये लज्जीत हमारी हासी नहीं होती आज चोथे दिन में पांचमें दिन में दोनों सरुपों ने दो जामा धारण किया और इतनी बाते बताई दो बाते लगा इरेनिया चोथे दिन की और पांचमें दिन की और भी अम अंदर से नहीं जग रहे हैं कितने कठोर, कितने ठीड, कितने निश्थूर अभी भी वो याद नहीं आ रही है परिवार के रिष्टे में दुख के साथ के रही हूँ भाईया, दो दीन अलग पड़ते ने तो तीसरे दीन तो फोन ही कर देते कि कैसे हो, ठीक हो ने ठीक हो, क्या धामदनी को कभी भी फोन किया तेह दिल से तेह दिल से कभी भी अरजी की पता है मम्मी, पापा, आर दिन नहीं मिलते ने तो अभी तो पुरी सुविदा है कैसे हो, ठीक तो हो ने, बीमार तो नहीं हो स्वास्ते तो ठीक है ने कभी भी धामदनी के साथ कभी भी ऐसा कॉंटेक किया हमने अंदर से नहीं किया नहीं किया ने धामदनी तो वानी में बता रहे के तेह की करज पहुंचते जो भेजिय पाक दिल तेह की चोकस हमारी अरजिवा पहुंच जाएगी जो हमारी ब्रह्मात्मा पहले चली उसकी अरजी पहुंची तो हमारी अरजी नहीं पहुंचेगी क्या नहीं पहुंचेगी क्या बच्चो प कमी है ने कोई आवाज में कमी है हमारी पुकार में कमी है अंदर से हम तेह दिल से अंदर से हमारी अभी मैं यहां बैठी हूँ for example कोई ऐसा न्यूज आ जाए समाचार आ जाए कि आपके घर में कोई ऐसी घटना घटी मैं धनी को भी छोड़ दू पहले नंबर पे बाद में सुन्द साथ को छोड़ दू तिसरे सरसावा छोड़ दू अभी इस हाल में मतलब यही स्थिति यही पल्मे में बाई एर भी चली होना चाहिए जिस दिल में एक रूप होना चाहिए क्योंकि यही माया तो प्रबल हो रही है हम बोल रहे हैं कि यह माया कहीं से दज्जाल बोला है वानी में यह माया कहीं से गुस जाती है पता ही नहीं लगता कितना कहना कितना छोड़ना है तो बहुत से प्रसंग लेना था लेकिन मेरे लिए तो इतना नहीं हो पाएगे क्या करूँ में सुन्द साजी और आगे जाई है रास में हमारे अंदर शुक्षे महिंकार आया कि देखो धामदनी हम जो बोल रहे हैं भी कर रहे हैं मतलब हमारे कहने पर चल रहे है धामदनी लाड़ भी देते प्यार भी करते जैसे बच्ची होते ने ज्यादा सरारत करते हैं मतलब मस्ती करते ने तो मा पहले से तो सांती से समझाती फिर क्या करती एक चाटा मार देती ठीक है द्यान से सुनना छेट्ट्य दिन में लिला नहीं चले लिला की याद दिला रहे अभी लिला तो खतम हो गई पूरी हो गई पांथ दिन की ये छेट्ट्य दिन की लिला में तो याद दिला रहे के बस जागो ये लिला होने वाली नहीं है वो तो हो गई पाष्ट बन गया भु शुक्षम अंदर आया ने, श्यामा जी को भी लगा, कि धामधनी, मेरे को, मैं बहुत थकी हूँ, इतना खेल कर, तो मेरे को कंदे पर लेकर, तो सुन्दस साथ जी, धामधनी अंतर ध्यान हो गया हमारे बीच से, वैसे तो रास में एक बार नहीं हुए, वैसे पांच बार हमारे बीच से चले गए, चले गए ने, दोनों बात में ले रहे हूँ, चले गए ने भाई, पीउ पांच बेर हम वास्ते, सागर में डारिया, ठीक है, वानी की चुपाई, बोल रही है कि पांच बेर, धामधनी इस संसार में हमारे लिए, आये ने पांच बात, कई कई वच्चनों से समझाया, फिर सक्या, श्यामा जी खोजने लगी, सुन्दर साजी, फिर धामधनी याद दिला रहे है, कि वहाँ, मिले नहीं, श्यामा जी मिली, फिर बेली भी हस रही, कि देखो हमारे पती को, कैसे, चिपक करम, लग रही है ने, तो आपने अपने पती को वैसे चिपक कर रखा होगा, तो जाएगे आपके पती कहीं, नहीं जाएगे, क्या बता रहे हमने अपने धनी को, धाम दिल में रोच चित्वनी करके, बिठा के रखे, तो हमारे धाम दिली की, कोई निकालने की किसी की संसार में, माया की कोई चीज की, बल है क्या, कोई चीज का बल है क्या, कि हमारे धाम दिल से धाम धनी को निकाल सके, माया में अंदर, माया तो एक कुछ उसका अस्तित्व है ही नहीं माया का स्तित्व तो यही नहीं बताया धामदरीने वानी में एक तुला में आप जब तुलेगे उसको रखेंगे तो एक ब्रुई का एक फुआ उड़ता नहीं उसको एकी तुले में रखो एक तुले में ये माया की ब्रह्मान चौद लोग को रखो लेकिन उसका वेट, उसका वजन ज्यादा होगा, लेकिन ये ब्रह्मान का वेट, वजन नहीं है, माया का कोई बल नहीं है लेकिन कितनी प्रबल हो गई ये माया यहां बताया के सख्या खोज रही एक बहुत विरह किये इतना इनी अनुकरन लीला व्रज की की धामधनी प्रगट नहीं हुए फिर वो याद आई और जो इंद्रावती सख्य थी उसको मानेक दे रास में कहा गया उसने किष्ण का रूप लिया और उसने बांसुरी अपने अधूर पर धरी और फिर अंदर से वीरह और आया याद आई विजब बांसुरी बजाई और सख्या जैसे घरबार को छोड़ कर निकल पड़ी थी वैसे ही कोई गाई को दोहती हुई वहाँ पतिले पड़ गए कोई को पति को लोटो नाम से जल से नहला रही थी वहाँ गिर गए कोई बच्चे को स्तनपान करा रही थी वहाँ बच्चे छुट गए निचे गिर गए वैसे हाल में यहां से सुन्द साजी निकल गई थी यह ब्रज के ब्रह्मान से यह याद दिलाई कि जब बानसुरी की नाद की तब भालो जी फीर प्रगट हुए इसलिए धामदनी ने वानी में भी बताया फेल मुल सरुफे देखिया थी तब जोंसलियो खेंच कर तब चित चोग भई अक्षर यह बताया कि कहीं भी गए नहीं थे आड़ा रुख मतलब रुख शाय थे एक पेड आड़ा आ गया पेड मतलब धामदनी का आवेस श्यामा जी के अंदर चला गया था परमधाम गए नह था सुन्दसाजी लेकिन सक्षियों को दिखाई नहीं दिया ने तो हमारे अंदर भी इतनी भी माया आ जाएगी ने तो धामदनी नहीं दिखाई देंगे फी धामदनी प्रगट हुए यहां जैराम भाई को स्री जी दिवबंदर में बता रहें कि जैराम भाई इतना नहीं प्रगट होने के बाद फिर एक एक सक्षी एक एक कृष्ण मतलब राजी के साथ हमारी जो लिलाए हुई क्या प्रेम की पराकाष्ठा की मादूर्य की पराकाष्ठा प्रेम की पराकाष्ठा जिसकी कोई आनंद की सीमा नहो ऐसी लिलाए हुई हम सराबोर हो गई प्रेम में इतनी मस्तान हो गई, इतनी डूब गई, इतनी सराबोर हो गई, कि सुन्दर साजी हमारी सुधी भी नहीं रही, इंद्रावती तो अंतिम में जाके केती है, 42 मरमर के प्रक्रण में, कि धाम दनी मैं तो सोगंद खाकर केती हूँ, आप में आपका प्रेम संभालू या आनद को संभालू, देखो कितना प्रेम बरसाया, सुन्दर साजी ब्रज में जो प्रेम और समर्पन और सुरद्धा थी, वानी नहीं थी, आज वानी है, तो हमारे पास प्रेम, समर्पन, सुरद्धा ये नहीं है, ठीक है, कि मैं गलत बोल रही हूँ, ठीक है नहीं, आया दाम धनी नहीं बताया, और आगे बताया कि क्या बताया, इतना प्रेम बरसाया, फिर जब लिलाये पुरी हुई, पुरी वने के बाद धाम धनी ने बोला सक्या, आपने इतनी रामते खेली, चलिए, हम ऐसा करें, जमुना जी के तट पर जाए, और आपके पसीने से ये पुरा सरी, पसीना पसीना हो गया है, तो आप ऐसा करो, वहां नाहल इसनान कर ले, सुन्दसाजी ध्यान में रखना एक बात, योगमाय अखंड, योगमाय ब्रह्मान में पसीना नहीं होता, ठीके, यहां के भावों से धाम धनी ने बताया है, क्योंकि जीव लेकर गया है, ने वहां, जीव भी तीनों के गए है, तो जीव के भावों के आधार पर बताया है, कि वहां जाके, क्या बताया, क्या दाम धनी, जब सबर सक्षिया को लेकर, जमना जी में जल कीड़ा किया, जल जीरना भी किया, और पसीने वाले वस्तर पर कौन बेठे, धाम, कितना प्यार हमारे प आसमान बड़ी बड़ाई उनकी जाकी सिफत करे सुभान कितना लाड बरसाया और अनिहारे जिलन रंग सोहामना आपन जिलसु वाला जी ने संग रामत रमी ने घेरे आविया काई पुरन थयो रंग रास श्याम कहे श्यामा जी सुनो काई आपन मनमा जेह जेरे मनोरत आपना कि आपके मन में जो मनोरत रहे वा आप बता दी जी मैं अभी पूरा कर देता हूँ किस ने बोला धाम धनी ने बोला और उसके बाद भोजन भी आरोगाने क्यां जमुना जी के तटपर हमने भोजन फरतन फेर बाजोटिया रंग पाकी परवाली लार पढ़गी कांगरी ने कांभी पढ़गी ने कांगरी सुन्दस रहे रहे निहाली तो ये जो प्रकरण है उसमें बताया कि भोज भी आरोग या सुन्दसा जी चार सक्खिया ने धाम धनी को शिंगार कराया उसके बाद भोगारोगा भोगारोगने के बाद सब अमजमना जी के तट पर बेठे और धाम धनी ने पुछा कि सक्खिया आपकी क्या इच्छा है तब हमने इतना ही बोला कि हवे ने हवे रेवालया एटलो मागू जया खिने कलगाना चाहिए जहां वीरह नहीं आपनों चालोते घर जहिए तब धाम धनी ने बोला कि मेरे और आपके बीच में एक पल की जुदागी दुरी नहो ऐसा घर तो एक ही है परम धाम जहां में और आप अलग नहीं हो सकते ये तो जो ब्रमांद का अलमया का या रास का योगमाया का ब्रमांद बना उसमें तो वियोग और जुदागी और मिलन की लिला होती रहती है तो चलिए आप परमधाम शुन्द साजी वहां अंतिप प्रक्रण में सेथारिश में नमबने प्रक्रण में बताया के मारा वाला वालम जीरे प्रितम हमारा हमने छोडीने का चायला प्राणनाथ तो वहां बैठकर और भी बाते हुई क्या बाते हुई श्रंक सक्या ने, सक्या को धामधनी ने पूछा, के सक्या ब्रंदावन कैसा लगा, तभी बताया के धामधनी आपने विलास का सुख तो बहुत दिया रामतों के रूप में, लेकिन जो विरह का जुदागी का दुख दिया ने, इसलिए योग माया ब्रह्मान का सुख हमारे लिए समसान घाट की तरह है, सुन्दर साथ इस बात से हम इतना ही समझेंगे, कि योग माया ब्रह्मान में हमारी एक पल की जुदागी नहीं थी, तो भी समसान घाट लगा, तो इससे अधीक गुना सुख, ये जागनी ब्रह्मान का है, बोलिए श्री, क्या बोला, इससे अ दिल के दी दो माहें, ब्रज, रास और धाम की, पन जागनी की सुद ना है, चोथे दिन में भी ये सुख नहीं मिला, ये पांच में दिन का सुख था, और आज छटे दिन में तो और अधिक शुख, फिर धाम धनी, शुन्दर साजी परमधाम वापस लेकर गए, और वहां जाकर, फिर हमने क्या रबध लेकर Beठहे, क्या रबद लेकर बेठे बच्चों, धामधनी, आप जो केते थे, चे अलग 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 प्रांत में, अलग अलग बेशवुषा में, अलग अलग बोली में, एक परमात्मा के नाम पर, अलग अलग कालपनी, एक पत्थर की ही का अलपनिक देवी देवता बना कर आप उजोगे और अलग-अलग पती धारन करोगे अलग-अलग कई परिवार इस्तेों में आप बंदोगे ये सा तो हुआ ही नहीं तो ये माया का खेल तो हमारे लिए अधूरा रहा तो वहां जाके फिर इसलिए धामदनी नेवानी में बोला के तिन बेर मना किया तब हम मांगिया फिर फिर और फिर धामदनी जैराम भाई को 1722 में बता रहे हैं के जैराम भाई फिर परमधाम तो ले गए धामदनी फिर वहां जाके वोई नहीं वोई बात फिर धामदनी आ लाए इससे पहले तिसरे दिन में क्या लिला गटित हुई श्री महम्मद साहेब अरब की धर्ती पर आये 63-63 साल यहां लिला की और कुरान में अमारी शंकेतों के रूप में शाक्षिया दी और चोथे दिन में सत्गुरु धनी देवचंद्रजी के सात वाला जी यह ते नी ताल सुंदर्बाई मोकलिया सखीत में लई चालावेस मम्मु को एक ला तो चोथे दिन में सुंदर्बाई आपन माते आविया से आनी वार जी यह आपन ने अडगा न करे काई मोकल याचे प्रान आधार जी तो चोथे फेरे मतलब चोथी बार सत्गुरु धनी देव चंदर जी के साथ हम आए ये वचन आई जैराम भाई को नहीं के रहे किसको के रहे है हम सबको के रहे के सुन्द साथ जी तभी हमारी आँख नहीं खुली पांच में दिन में धाम हम दनी कहकर अपने मारी बीच से अंतर ध्यान लिला कर ली तो ओभी हमारी आख नहीं खुली आ 325 साल से अभी भी हम कितना भंडारा कार्यक्राम करते ही जा रहे करते ही जा रहे है तो सुन्द साथ जी अभी तो हमारी आत्मदर्श्टियम खोल लिये तो ये बात बताने के बाद क्या बताया सुन्द साथ जी और आगे बात रखी के सुन्द साथ जी जहरम भाई रोईया जहरम भाई दोपर के बाद भी चर्चा शुरू रात दिन चलती रही ठीक है जहरम भाई रोईया, भूल मानी अपनी क्या हमारी आखों से कभी धनी के लिए आशु गिरे कभी भी डुल के अंद नीचे आशु गिरे नहीं गिरे परिवार के लिए गिरे रिष्टेदारों के लिए गिरे बच्चे के लिए गिरे, माता-पिता के लिए गिरे, लेकिन धनी के लिए कोई यह इसी विरली आत्मा होगी जो बड़ी ब्रमात्मा होगी कोई परमंस जिस हमारे बड़े माराज जी है सुंदश साथ जी सरकास्री पुझे स्वामी जी आज अम भी हमारे सामने आज़ा सुने जा अंकल वहिया सुंदश साथ जी यहां धाम धनी बता रहे है कि हमाई धाम धनी के लिए आंसु गिराये उसने किसके लिए गिराया कि आपने घर में बिजनेस नहीं चल रहा था इसलिए रोया क्या जेराम भाई किसके लिए आंसु गिराया उसने धनी के धाम धनी अरे मेरे लिए तुम वहां से इतना पंथ काट कर यहां तक मेरे को समझाने के लिए मेरे कारज के लिए तुम यहां तक आए जेहराम भाई ने तो अपनी भूल मान ली और अपने से अलर्ट हो गया साउचेत अपनी वोर हो गया और आज सुन्द साजी यह जो चर्चा का सोर पूरे दिव बंदर में फैल गया इतना ही नई वहां के जो कथा वाचक पंडीत ब्रामन लोग थे कोई भागवद गिता के जो कथा वाचक थे उसमें सोर मच गया उसको लगा के हमारा यह जो कथा का स्थान है वहां कोई आई नहीं रहे क्योंकि वहां कोई अवलोकिक अध्यात्मी में जो ज्यान होता है क्या पार का जो ज्यान अवलोकिक चर्चा एक बारब्रम एक परमतत्वकी एक अत्मतत्वकी अमा सुनने के लिए नहीं मिलती थी तो उसने सुना कि वहाँ तो कोई ऐसी अलोकिक चर्चा नहीं मिलती है ये तो कोई अलोकिक नहाँ पुरुश आये है उसके मुखार बिंद से कैसी मिठी वानी मिल रही है चर्चा सुनने का खंड ब्रज की, रास की, धाम की तो चलो वहाँ जाए, तो कथा वाचो के के वहाँ धीड कम होने लगी या स्रीजी के वहाँ पूरी भीड लगने लगी तो वहाँ कथा वाचो को ने मिलकर एक चुगलकोर को खड़ा किया चुगल कोर सुंदर साजी कहां गए जो वहां तभी पुर्त गाली सासन चलता था फिरंगी लोकों का आपको पता होगा कि दीव दमन गोवा तिन केंदर शासित प्रदेश है पहले गोवा में भी कहीं बार ऐसे धर्मान तरण करने के लिए हिंदू से मुस्लिम बनाने के यहां किस्चन की बात है के किस्चन बनाने के लिए धर्मान तरण करके बहुत लोगों को वैसे कश्ट जिलना पड़ा था तो यहां भी बताया के वैसे दिव बंदर में पुर्त गाली सासन चलता था फिरंगी राजा बहुत कुरूर और हत्याचारी था तो वहां भी पहुंची नहीं है लेकिन धामधनी ने क्या वार्णी में बोला जो दुख मेरी सयन को तो सुख कैसा मोहें जहां मेरी सयन को दुख आता ने तहां मेरा अंग को में मेरा अपने सरीर को में खड़ा कर देता हूं बीच में मेरी सयन को दुख आने नहीं देता तो सुदसाजी च जल्दी से उतावले जा रहा था, वहां जाके मित्र के रूप में राजी ने पुछा, कि भई आज आप इतने उतावले जल्दी जल्दी क्यों जा रहे हो, तब उसने बोला कि भई यह जो यहां एक कोई महात्मा गाओं में आये है, वो हमारे देवी देवता की, मेरे कोई किस उसे सुना है क्या, या किसी की सुनी सुनाई बात कर रहे हो क्या, और आपने कभी भी यह महात्मा को देखा है, तब ही बोला कि मिने सुना भी नहीं है, और देखा भी नहीं है, तो बोला कि देखके भी ना, या सुने भी ना, आप सिधे ही वाचुगली कर देंगे, तो पत का पाप का पाप का भागिदार कौन बनेंगे आपको ये पाप भुगतना पड़ेगा इतना ही नहीं आप आपके दोसी बनेंगे आप ये काम मत करिए तो सुन्दसाजी धामधनी बताते के वेदो का भी कथन है कि आप किसी का सुना हुआ भी एक बार जो सुना ने वो चार ब आप देने का अंदर मतलब कोई तरीका नहीं है, तो आप ऐसा करो, मोन हो जाओ, मोन की भासा, जो लोग विनम्र होते ने, उसकी पैचानी मोन है, मोन हो जाओ, लेकिन बड़ी-बड़ाई बात किशी को, और को किसी आपको एक बस प्रबोध दे रहे हैं इस बात से, हमको भी, कि बच्चो, किसी सी सुनाई वो, इससे भी कोई ज्यादा बढ़ो-बढ़ोतर करकर के किसी को सुनानी, नहीं, उस पर थोड़ा विचार विमर्ज करना, और कैसे जवाब देना, सब को यह धामदनी बता रहे हैं, तो वहां से सुन्दर साथ जी, वो जो चुगल खोर गए वापस लोट गए, और इतना ही नहीं, राजी के जोस के स्वरू पर अद्रश्य, वो गए पिछे मुड़ कर देखा तो थे, नहीं थे, सुन्दर साथ जी तो यहां एक लिला घटी तो ही, और सुन्दर साथ में भी सोर मच गए, कि देखो चुगल खोर ने चुगली, वहां उठता नहीं, एक आंधी उठती नहीं कोई बातों की, तब क्या होता, कि हम भी कोई अपने घर में छिप गए, कोई खाडी पार करके चले गए, कोई तो बोल रहे थे, हम कभी भी सुनने के लिए गए भी, नहीं यह और जायेगी भी नहीं, भले पांच दिन से आ रहे, ले लेकिन पीछे का 15-16 दिन आना नहीं है, तो यहां हम को तो बता रहे हैं, फिर सब को पता लगा, कि यह भई बात, बातसा तक नहीं पहुंचिये, यह तो बस ऐसे ही, फितना एक उठाता, सोर उठाता, फिर सब सिरी जी के सामने आये, चर्चा में, और सुन्दसाद जी, जह इरामभाय की मान उपर, अडिग रहा, वो महा से, तस से मस, नहीं हुए, धामदनी कलस में बताते है, आकिन ना छुटे, शुहागनी, पड़े जो कोटवी घन, प्यारी पीऊ के कारने, जीव को ना करे, जतना, जो ब्रमात्मा होगी ने, सच्ची, सत्य की रहा पर चलने व सुन्दर साथ जी सब सुन्दर साथ सर्मिंद की का अनुभाव कर रहे है, और चर्चा सुनने लगे, वहां पचास साइट से ज़्यादा भी सुन्दर साथ ने तार्तम लिया, और स्री जी वहां निकलने की सुन्दर साथ जी विचार कर रहे है, धामदनी ने यां महेर की, स ये सब इस कहक का पल-पल महर और महर सागर में भी बोलते हो ने दो महर देखत खेल में लोक देखे उपर का जहुर जहाई अंदर महर कचु नहीं आखर वो तक्षे दूर जो अतुनी महर नहीं देखेंगे सिर्थ जाहरी महर देखते रहेंगे तो यहाँ जहरी महर हुई क्या हुई बुर्तगाली सासन से ब्रह्ममुनियों की रक्षा की सुन्दसाजी और स्रीजी ने सोचा कि बस अवे बाहर निकले क्योंकि ब्रह्मात्माओं की जमाद एक जगर नहीं उतरी है हर देश प्रान अलग-अलग स्थानों में उतरी है तो उसको खोजना जरूरी है पांच में दिन में सब उत्तरदाईत वह मेरे सीर पर है तो वहाँ से निकल कर सुन्दसाजी कच्छ में पहुंचे स्रीजी वहाँ थावर भाई को मिले वहाँ भी खंड़नी के वच्छन किये वहाँ से मंड़ई में पहुंचे प्रागमल भाई कुवर भाई को मिले वहाँ भी खंड़नी के वच्छन किये और सुन्दसाजी वहाँ से खंड़नी के वच्छन ये किये जीवते किये खबरदार मतलब ये माया की बात ही चली जो अभी मैंने जैराम भाई की बात चलाई ने क्या बताया के प्रागमल भाई हे कुवर भाई तुम इस माया में जीऔते भी मरे हुए हो कब धनी के प्रती खबरदार होगे बताया नहीं एक सरीर एक कबर है, मुर्दा है ये संसार भी एक मुर्दा है भले हमको जीते हुए जीते हम देख रहे है लेकिन ये भी एक मुर्दा है तो वहाँ भी खननी के वचन केकर श्री जी, सुंदर साजी मंड़े से अगर कपई में हरिवन स्वाई उसके बड़े भाई दो नाते की बात थी लोकिक और अलोकिक जो मैगबाई महायतन प्रशंग जिसके अंदर हरकबाई की परमधाम की हरकबाई की वासना है तो वहाँ भी उसको कठोर वचन से समझाया खननी के वचन से समझाया और बोला कि जहाओ नवतनपुरी बिहर जी माराज के परनाम करो और अपनी आतमा को जहागरत करो ये करते सुन्द साजी वहाँ से लाठी होते हुए ठठा नगर में पहुँचे ठठा नगर के प्रशंग हम कल बताएंगे आज सुन्द साजी ये प्रशंग को हम यहाँ रखेंगे इतना के करियावानी को विराम देंगे दीव से ले ठठा में दीव से ले अब फेर कहों ठठे की भाई भी तक जो हमा से भाई भी तक जो हमा से बलेशी प्राणनाथ सत्गुरो बना